नमस्कार मैं हूँ सूख्रती ईरोय और बूल्सकाई में आप सभी का स्वागत है कई लोगों का ये मानना है कि बच्चों का मुंडन करवाने से बाल घने आते हैं कई धार्मिक संस्कारों की तहर बच्चों का मुंडन करवाय जाता है यहां तक कि एश्या में भी इस रीती का पालन किया जाता है एकुम्र के बाद बच्चे का मुंडन करवाना जरूरी होता है ताकि उसके बाल घने और अच्छे आए हिंदू संस्कृती में भी मुंडन संसकार किया जाता है हाला कि गौर करने वाली बात ये है कि इस तरह की धारणा में कितनी सचाई है क्या है सच अक्सर माता पितापने बच्चे का मुंडन ये सोच कर करवाते हैं कि उससे बच्चे के बाल पहले से जादा घने और हिल्दी आएंगे यहाँ पर आपको ये समझाना जरूरी है कि अगर आपके बच्चे के बाल मुलायम और हलके हैं तो ये उसके जन्मजात बाल हैं कई बच्चों के सेर में जन्म के लगभग चार महीने के बाद एक मुलायम परत हड़ जाती है और इसकी जगा नए बाल आजाते हैं जिन्ने मैच्चोर हेर कहा जाता है इन बालों में इस बात का पता चलता है कि असल में आपके बच्चे के बाल कैसे हैं और ये जीन्स पर भी नर्भर करता है मुन्दन करवाने से इस चीज़ पर कोई असर नहीं पड़ता ये बात सच है कि बाल रोम छिद्रों से उगते हैं और जन्म के समय हमारे सिर पर निश्चित संख्या में hair follicles होते हैं वैसे तो ये पूरी तरह से आपका निर्ने है कि आपको अपने बच्चे का मुंडन करवाना है या नहीं लेकिन आपको ये समझना चाहिए कि मुंडन के बाद भी बाल वैसे ही उखते हैं जैसे कि शिशु के चार महिने की उम्र में होते हैं फिलहाल उस वीडियो में इतना ही ऐसी ही कई अन्य जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ